नमस्कार दोस्तों, आज की डेट है 15 APRIL 2024। स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर डिस्कशन में। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला हमारा जो आर्टिकल है वो है, हमारा आर्टिकल है मेडिटेरियन सी के बारे में। क्यों न्यूज़ में भूमध्य सागर के बारे में हमारा पहला आर्टिकल है न्यूज़ में, इसलिए कि ईरान है ना, उसने धमकी दी है कि ये जो मेडिटेरियन सी है इसको ईरान क्लोज कर देगा। अब ऐसी धमकी क्यों दी है, देखो पहले है ना कुछ चीज़ें जान लो। ईरान में शिया पॉपुलेशन वो ज़्यादा है, ठीक है, और बात करते हैं सऊदी अरब में, वहाँ पर सुन्नी ज़्यादा है। अब ये दोनों बीच में कहाँ से आ गई? देखो ईरान है ना, वो चाहता है कि मुस्लिम वर्ल्ड है ना उसका लीडर ईरान बने। अभी मुस्लिम वर्ल्ड का लीडर है वो सुन्नी, सॉरी सऊदी अरेबिया है। तो इन दोनों के बीच में टेंशन चल रही है लगातार, काफ़ी टाइम से इन दोनों के विरुद्ध टेंशन चल रही है। अब जो ईरान है ना उसके कॉन्फ्लिक्ट इसराइल के साथ में भी है, इसीलिए अभी ईरान ने यहाँ पर हमला कर दिया, किस पे? इसराइल पर। इसके लिए ईरान ने एक ऑपरेशन लॉन्च किया है, जिस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन प्रॉमिस। क्या नाम है इस ऑपरेशन का? ऑपरेशन का नाम है ट्रू प्रॉमिस, यानी सच्चा वादा। तो ये ट्रू प्रॉमिस नाम का जो ऑपरेशन है ना, ये लॉन्च किया है ईरान ने। इसके लिए ईरान ने इसराइल पे अटैक कर दिया है, 200 से ज़्यादा मिसाइलें वो लॉन्च कर दी है इसराइल के खिलाफ। इसके साथ में ईरान ने धमकी दी है यूएस को, ये पूरा मेडिटेरेनियन सी है इसको ब्लॉक कर दिया जाएगा। ईरान इससे चाहता है कि ये जो पूरा मुस्लिम वर्ल्ड है ना, ये ईरान के पीछे खड़ा रहे। अब मुस्लिम वर्ल्ड है वो चाहता है, ये देखो जो यहाँ पे इसराइल का आप मैप देखोगे तो यहाँ पे तीन रीजन, एक तो गाजा पट्टी है, ये वेस्ट बैंक है और ये जेरूसलम है और ये पूरा है इसराइल। अब जो इसराइल है ना वो चाहता है कि ये पूरा देश एक ही हो, बट जो मुस्लिम वर्ल्ड है ये चाहता है ये जो जेरूसलम, वेस्ट बैंक और गाजा पट्टी को मिला के एक अलग देश हो जिसका नाम हो फिलिस्तीन। इसको सपोर्ट करता पूरा मुस्लिम वर्ल्ड, ठीक है। अगर ईरान इसको जीत लेता है तो पूरा मुस्लिम वर्ल्ड है वो ईरान के पीछे आ जाएगा, ऐसी सोच है ईरान की। इसलिए ईरान है वो इसराइल पे अटैक कर रहा है और पूरे मेडिटेरियन सी पर कब्जा करने की कोशिश कर रहा है। तो अब है ना, ये तो थी न्यूज़। अब इसमें तो ज़्यादा चीज़ें आपको पता रखने की जरूरत है नहीं, हम है ना ये थोड़े जियो पॉलिटिक्स से संबंधित है, हमें पता होना चाहिए मेडिटेरियन सी के बारे में, इसकी लोकेशन है वो हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। भूमध्य सागर के बारे में बात करें तो ये कहाँ पर इसकी लोकेशन, इसकी लोकेशन ये रही। देखो कौन कौन से देशों से इसकी बाउंड्री लगती है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, प्रीलिम में क्वेश्चन बन सकता है इसके लिए। और ये रीजन तो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में भी रहा है, पूरा ये वेस्ट एशिया का न्यूज जो रीजन है ना वो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा है। इसके साथ साथ में ये जो मेडिटेरियन सी है ये भी न्यूज़ में रहा है, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये काफ़ी न्यूज़ में था। तो यूपीएससी का फेवरेट टॉपिक है जो न्यूज़ में है वो पहले से रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछना, और सी से कौन सा कंट्री टच करता है ये भी यूपीएससी डेफिनेटली क्वेश्चन पूछता है। तो मेडिटेरियन सी है, इधर आ गया अफ्रीका, इधर एशिया और इधर आ गया यूरोप, तीन कॉन्टिनेंट से घिरा हुआ है ये पूरा द्वीप, ये पूरा मास, ये सागर है ना, ओशियन है, ठीक है। ये तीन कॉन्टिनेंट से घिरा हुआ है, तीन महाद्वीपों से घिरा हुआ है, अफ्रीका, एशिया और कौन सा यूरोप, इन तीनों से घिरा हुआ। अब कौन कौन से देशों से इसकी बाउंड्री लगती है, तो यूरोप के ये देश है Spain, France, Monaco, Italy, Malta, Slovenia, Croatia, Bosnia, Herzegovina, Montenegro, Albania, Greece, Cyprus और टर्की। एशिया के एशिया के टर्की है, साइप्रस है और सीरिया है, लेबनान है और इजराइल। अफ्रीका के मिस्र, लीबिया, ट्यूनिसिया, अल्जीरिया और मोरक्को। इंग्लिश मीडियम एक बार नाम तो सेम ही आप पता देख ही लेना, ये सारे नाम है। अब है ना ये सारे देशों के नाम याद रखने, हाँ याद रखने, यूपीएससी है ना डेफिनेटली इस पे क्वेश्चन पूछता है। तो इन सारे देशों से इस भूमध्य सागर है इसकी बाउंड्री लगती है। अब भूमध्य सागर तीन महाद्वीप हमने देख लिए, इसकी बात करें, इसकी क्लाइमेट की बात करें, इसके जलवायु के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो विंटर होती है, विंटर के टाइम में यहाँ पर बारिश होती है, इसलिए विंटर होती है ना वो वेट होती है, यानी कि आर्द्र विंटर होती है। विंटर सर्दियों के समय में यहाँ पे बारिश होती है, गर्मियों के टाइम में यहाँ पे बारिश नहीं होती, गर्मियाँ होती है शुष्क होती है, ड्राई होती है। तो विंटर होती है वो आर्द्र होती है यानी कि वेट होती है, और जो गर्मियाँ होती है यहाँ की ड्राई होती है। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। अब कुछ स्ट्रेट है, स्ट्रेट के बारे में भी पता होगा। स्ट्रेट क्या होती है? जो एक छोटी वाटर बॉडी है उसको बड़ी वाटर बॉडी से जोड़ने का काम करती है, यानी छोटा कोई जल की निकाय वगैरह है, कोई सागर है या फिर कोई ऐसी लेक वगैरह है, उसको बड़े लेक से या बड़े सागर से जोड़ने का काम करती है, उसे कहा जाता है स्ट्रेट। हिंदी मीडियम जल मध्य कहा जाता है, आप स्ट्रेट याद रखना, ठीक है जी। अब जो भूमध्य सागर है ना उसको भी बड़े बड़े सागर से जोड़ने का कोई काम करता होगा, तो वो कौन सी स्टेट है वो जो आपको याद रखनी है। तो आपको पहली स्टेट का नाम होना चाहिए जिब्राल्टर स्ट्रेट। जिब्राल्टर स्ट्रेट है वो भूमध्य सागर यानी मेडिटेरियन सी को किससे जोड़ती है? तो जिब्राल्टर स्ट्रेट है वो जोड़ती है अटलांटिक ओशियन से। यहाँ पर अटलांटिक ओशियन हो गया, यहाँ पर मेडिटेरियन ओशियन हो गया, तो इन दोनों को जोड़ने का काम करती है जिब्राल्टर स्ट्रेट। तो जिब्राल्टर स्ट्रेट के बारे में पता होना चाहिए। इसके साथ साथ में यहाँ पर एक है डार्डानल्स स्ट्रेट। ये डार्डानल स्ट्रेट है ये ब्लैक सी से यानी काला सागर से जोड़ने का काम करती है। ये मैप में देख लो, ब्लैक सी है, यहाँ पर है डार्डानल्स स्ट्रेट जो कि मेडिटेरियन सी को ब्लैक सी से जोड़ने का काम करती है। तो ये दो स्ट्रेट के बारे में भी आपको पता होना चाहिए। इसके अलावा यहाँ पर स्वेज कैनाल है, ठीक है, स्वेज नहर, ये रेड सी को मेडिटेरियन सी से जोड़ने का काम करती है, तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। तो कुछ स्टेट के बारे में पता होना चाहिए, हमने कंट्री देख ली, इनके बारे में पता होना चाहिए। साथ ही साथ में आपको ये चीज भी पता रखना है, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट आइलैंड भी है, कुछ इंपॉर्टेंट द्वीप भी है, जैसे सिसली है, सार्डिनिया है, क्रोएशिया है, साइप्रस है, ये बेलेरिक है, ये इंपॉर्टेंट द्वीप भी है जो कि मेडिटेरियन सी में लोकेटेड है, तो इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। सिसली देखो, तो इसके बारे में भी आपको थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए। साइप्रस ये रहा। तो चलिए अब इसके बारे में देख लिया। अब है चलते हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। ये एक न्यूज़ है, यूपीएससी है ना, जिस हिसाब से पर्सन पे भी क्वेश्चन पूछ रहा है उस हिसाब से लगता है यूपीएससी इस पे पूछ ले। अगर यूपीएससी ना पूछे तो आप स्टेट पीसीएस या कोई अदर एग्जाम दे रहे हो तो उस पर ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो कुछ न्यूज़ थी, एक बार देख ही लेते हैं साथ साथ में। न्यूज़ यही है कि शरद कमल है ना, शरद कमल, इनको इंडिया का फ्लैग बियर घोषित कर दिया गया। क्या मतलब है? मतलब ये है 2024 में अभी ओलंपिक्स है वो कहाँ पर होने वाले? पेरिस में, जुलाई में ये स्टार्ट होने वाले। तो इस दौरान जो सर, शरद कमल है, शरद कमल कौन है? ये टेनिस प्लेयर है, इनको घोषित कर दिया है। क्या घोषित कर दिया? India flag bearer. Flag bearer का मतलब क्या होता है? भारत का जो ध्वजवाहक होता है ना, ध्वज वाहक, ध्वज पकड़ने वाला, वो घोषित कर दिया है शरद, किसको? शरद कमल को घोषित कर दिया है। तो ये चीज एक पता होना चाहिए, शरद कमल टेनिस प्लेयर है, इनको फ्लैग बियर घोषित कर दिया है ओलंपिक्स में। कहाँ होने वाले? पेरिस में होने वाले। उसके बाद में मेरी कॉम को क्या घोषित कर दिया? मेरी कॉम है, इनको घोषित कर दिया है चीफ डी मिशन का प्रमुख। अब चीफ डी मिशन क्या होता है? इस पूरे को संभालने का काम है, वो इनको दे दिया गया है मेरी कॉम जी को। उसके बाद में नेक्स्ट है गगन नारंग जी, इनको दे दिया शूटिंग है ना, शूटिंग का ऑपरेशन पूरा हुआ ना, गगन नारंग जी को दे दिया है। तो इन तीनों के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया आपको होना चाहिए, ताकि कोई और एग्जाम दे रहे हो वहां पे पूछ ले, तो साथ ही साथ में हमने देख लिया। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो यूपीएससी की पर्सपेक्टिव से तो नहीं है, इसमें पॉलिटिक्स ज्यादा, पर थोड़ा बहुत देख लो अगर आप कंफ्यूज ना हो इसलिए। क्या है न्यूज में ये था कि अभी एक रिपोर्ट रिलीज हुई है। कौन सी रिपोर्ट हुई है? C D C S D S, C S D S Lokniti एक रिपोर्ट रिलीज हुई है। क्या इस रिपोर्ट में कहा गया है? इस रिपोर्ट में बताया गया है कि इस बार जो लोकसभा के चुनाव हो रहे हैं इस दौरान कौन कौन से मुद्दे वो हावी रहने वाले हैं। तो इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग अनएम्प्लॉयमेंट यानी बेरोजगारी, ये जो महंगाई है, प्राइस राइज, ये मुद्दा है, डेवलपमेंट का मुद्दा है, करप्शन का मुद्दा है, ये मुद्दे हावी रहेगी। इसके साथ साथ हिंदुत्व का मुद्दा है, राम मंदिर का मुद्दा है, इंडिया की इंटरनेशनल इमेज क्या है उसका मुद्दा है, रिजर्वेशन का मुद्दा है, ये सारे मुद्दे हावी रहने वाले हैं। तो इसमें है ना देखो वो चीज़ें ज़्यादा दे रखी है। कौन सी चीज़ें? पॉलिटिक्स से रिगार्डिंग। साथ ही साथ में इसमें ऐसी कुछ और भी बातें की गई थी, जैसे कि इसमें कहा गया था कि जो मुस्लिम्स है, ठीक है, मुस्लिम्स है, ओबीसी है, इनको है ना ज़्यादा असर पड़ा है, इनको लोगों इन लोगों को रोजगार ज़्यादा मतलब नहीं मिला है, ये सारी चीज़ें बातें की गई। तो इसमें वो पॉलिटिक्स ज़्यादा देखने को मिला है, तो इसमें हम नहीं पढ़ेंगे। हम चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल में। नेक्स्ट पीआईबी का एक न्यूज़ है, न्यूज़ है हमारे यूपीएससी में काम आ सकता है, प्रीलिम में और मेंस में भी आ सकता है, क्योंकि मेंस का एक टॉपिक है growth and develop growth and development का एक टॉपिक है जीएस पेपर थ्री का, वहां पर ये काम आ सकता है। तो क्या न्यूज़ है? न्यूज़ यही है कि नॉर्थ ईस्ट में है ना टूरिज्म के रूप में ये उभर के आया, नॉर्थ ईस्ट रीजन ये टूरिज्म के रूप में उभर के आया, तो इसलिए न्यूज़ में। तो हम बात कर लेते हैं टूरिज्म सेक्टर के बारे में। तो पहले देख लो नॉर्थ ईस्ट में कहाँ का कुछ इंपॉर्टेंट टूरिस्ट टूरिज्म पहले से, उसके बारे में बात लो। अरुणाचल प्रदेश में कुछ चीज़ें जैसे कि तवांग मठ है अरुणाचल प्रदेश में, नामबदा नामदफा नेशनल पार्क है अरुणाचल प्रदेश में। आपको जितने भी नेशनल पार्क है उनके बारे में आइडिया होना चाहिए, कौन से स्टेट में है, उसकी लोकेशन क्या है, कौन कौन सी रिवर वहाँ से फ्लो हो रही है, कौन कौन सी वहाँ पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, ठीक है, कौन सी हिल है, इन सारे के बारे में पता होना चाहिए। यूपीएससी इस पर क्वेश्चन पूछती है। असम में क्या है? असम में कामाख्या मंदिर है, फिर ये काजीरंगा नेशनल पार्क है, फिर माजुली द्वीप है। मणिपुर में लोकतक लेक है और इम्फाल युद्ध कब्रिस्तान। मेघालय में नोहकाल जलप्रपात यानी कि वाटरफॉल है और लिविंग रूट ब्रिज है। फिर मिजोरम में मिजोरम में फोंगपुई नेशनल पार्क है और सोलोमन का टेम्पल है। फिर नागालैंड में नागालैंड में हॉर्नबिल फेस्टिवल, ये काफी इंपॉर्टेंट फेस्टिवल होता है। साथ ही साथ में जुको घाटी है, वो भी नागालैंड में। सिक्किम में त्वोंगसो झील है और रूट मठ है। त्रिपुरा में निहिरम पैलेस है और यूकोटी है। ये पता होना चाहिए टूरिस्ट पैलेस कौन कौन से कहाँ पर है। अब हम बात कर लेते हैं भारत में टूरिज्म का पोटेंशियल क्या है, भारत में टूरिज्म टूरिज्म की पर मतलब संभावना क्या है। भारत में भी ये पॉइंट यूज कर सकते हो, ठीक है, मेंस में अगर क्वेश्चन क्वेश्चन आ जाए तो। और ये पॉइंट है आप नॉर्थ ईस्ट के लिए तो हम देख ही रहे हैं। तो पहला तो भारत में है ना साहसिक पर्यटन यानी कि एडवेंचर टूरिज्म को प्रमोट करना चाहिए। जैसे कि इसमें है ना कहाँ पे ट्रैकिंग करनी हो, पर्वतारोहण यानी माउंटेनियरिंग करनी हो, इंडिया रिफ्टिंग वो करनी हो, पैराग्लाइडिंग करनी हो, इन सब में ना काफ़ी ज़्यादा संभावना है, तो इनको प्रमोट करना चाहिए। जनजातीय कुछ समुदाय होते हैं, उनकी कुछ अच्छे कल्चरल इवेंट्स होते हैं, तो उसमें भी प्रमोट किया जा सकता है। शीतकालीन पर्यटन, शीतकालीन क्या होता है, विंटर काल में है ना जो टूरिज्म है उनको प्रमोट कर सकते हैं। कैसे कि यहाँ पर है ना स्नोफॉल काफ़ी अच्छा होता है, तो स्नोफॉल होते हैं वहाँ पर बाहर से लोग देखने आते हैं, तो उसको प्रमोट किया जा सकता है। सस्टेनेबल टूरिज्म को प्रमोट किया जा सकता है। तो ये सारे प्रमोट जो है ना टूरिज्म के लेकर काफ़ी ज़्यादा संभावना यहाँ को देखने को मिलती है। अब भारत में टूरिज्म की स्थिति क्या है, क्या स्टेटस है, किस प्रकार का टूरिज्म देखने को मिलता है भारत में। तो भारत में टूरिज्म की स्थिति के बारे में बात करें तो देखो एक रिपोर्ट आती है, किसकी रिपोर्ट आती है, ये रिपोर्ट आती है tourism and travel council, tourism and travel council है, वो रिपोर्ट देता है, उसके अकॉर्डिंग कौन सा देश है उसकी जीडीपी में टूरिज्म का कितना हिस्सा है, इसके अकॉर्डिंग भारत का छठा स्थान आता है। तो ये जो रिपोर्ट आती है यात्रा पर्यटन परिषद, इसकी रिपोर्ट आती है, इसके अकॉर्डिंग भारत का छठा नंबर है जीडीपी में। भारत में जो टूरिज्म है उसका बहुत बड़ा योगदान है, तो छठे स्थान पे आता है। उसके साथ साथ वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, विश्व आर्थिक मंच है, इसकी एक इंडेक्स होता है, कौन सा आता है, पर्यटन विकास इंडेक्स यानी टूरिज्म डेवलपमेंट इंडेक्स होता है। इस 2021 के जो इंडेक्स है इसके अकॉर्डिंग भारत का फिफ्टी फोर, चौवन, चौवनवा नंबर है। तो ये जी चीज़ आपको पता होनी चाहिए। उसके अलावा भारत में यूनेस्को की 40 साइट है, विश्व धरोहर स्थल वर्ल्ड हेरिटेज साइट, तो भारत में 40 साइट यहाँ पर लोकेटेड है, भारत में यूनेस्को द्वारा घोषित की गई है। और एफ वाई ट्वेंटी की फाइनेंशियल ईयर ट्वेंटी ईयर की बात करें तो उसमें भारत में ना उनचालीस मिलियन जो नौकरियां है वो टूरिज्म सेक्टर को दी गई है, जो आठ परसेंट योगदान देती है। तो ये काफ़ी अच्छे पॉइंट है, इसको आप यूज़ कर सकते हो कहीं भी। गवर्नमेंट ने कुछ प्रयास किए क्या? हाँ, गवर्नमेंट ने बहुत सारा प्रयास किया, जैसे कि स्वदेश दर्शन योजना चलाई जा रही है, देखो अपना देश इनिशिएटिव पहल है, फिर राष्ट्रीय हरित पर्यटन मिशन है, प्रसाद योजना है, बौद्ध सम्मेलन है, ये सारे गवर्नमेंट के द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं। इसके बाद में गवर्नमेंट ने जो तो प्रयास किए, इसके बावजूद कुछ समस्या है। अब समस्या क्या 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 चैलेंजेस है, इंफ्रास्ट्रक्चर का कमी है, जो सुरक्षा होती है उसके लिए कोई समस्या है, फिर जो जो टूरिस्ट जो उनको घुमाने के लिए गाइड होते हैं, कुछ जो ट्रेन गाइड होते हैं उनका अभाव है, मूलभूत जो सुविधा होती है वो नहीं है, मौसम स्थिर नहीं है, इन सब चीज़ों को फेस करना पड़ता है। तो क्या सुधार किया जा सकता है? पहले तो इंफ्रास्ट्रक्चर बूस्ट करो, फिर जो सुरक्षा जन सिक्योरिटी उसको आप करो, फिर जो गाइड होते हैं उनको ट्रेनिंग दो ताकि वो अच्छे से गाइड कर पाए, तो वो, वो सारी सुविधा दे देनी चाहिए जिससे भारत में ना टूरिज्म को प्रमोट किया जा सकता है। तो ये थोड़े पॉइंट आप यूज कर सकते हो मेंस में भी। अब प्रीलिम में एक क्वेश्चन भी आया था, यूपीएससी ने पूछा था, इसके बारे में बताओ। इसमें क्या है, पूछा है कि नोकरेक जो बायोस्फीयर रिजर्व है, जो जैवमंडल है, ये कहाँ पर लोकेटेड है, तो आपको बताना है, ये सारे देखिए सामने दे रखे, तो मैच द फॉलोइंग करना है। तो अब ऐसे क्वेश्चन यूपीएससी पूछता है, तो देखो आपको ज़्यादातर इसके बारे में आइडिया नहीं है, तो आप इसका कैसे आंसर निकाल सकते हो। तो आपको थोड़ी चीज़ आइडिया होगी। ये देखो अरुणाचल प्रदेश का ये मैप है, ठीक है। अब मैप में आपको ये चीज़ पता है कि नामदफा है ना, डाफला हिल कहाँ पर है? डाफला हिल यहाँ पर है। और नामदफा जो नेशनल पार्क है वो कहाँ पर है? यहाँ पर है। अब आप कैसे पता करोगे कि नामदफा है वो डाफला पहाड़ियों में है कि नहीं है? सीधा दिखेगा कि नाम नामदफा यहाँ पर है, डाफला यहाँ पर है। तो पहला तो है ना, तीसरा तीसरा स्टेटमेंट गलत है। अब तीसरा स्टेटमेंट जहां जहां दिखे वो हटा दो, ये हट गया, ये हट गया, ये दोनों हट गए। अब हमारे पास ऑप्शन एक बच्चे का या तो या डी, इन दोनों में से कोई सही है। अब है ना दूसरा ऑटोमेटिक गलत हो गया। क्यों गलत हो गया दूसरा? दूसरा देखो यहाँ पर है ना लोकटक लेके वो ब्रेल क्षेत्र में, वैसे तो ये गलत ही है साथ में, क्योंकि दूसरा और कहीं है नहीं, तो ये भी गलत हो गया। अब या तो पहला सही है या कोई नहीं है। पहला के बारे में बताइए, नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व ये गारो पहाड़ियों में, तो नोकरेक नेशनल पार्क कहाँ है आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए। तो नेशनल पार्क कौन से राज्य में, ये चीज़ आपको पता है ना। तो नोकरेक है वो मेघालय में, और गारो हिल है वो कहाँ पर है? मेघालय में। गारो वो जयंती आपने तीन हिल देखी होगी साइड साथ साथ में, तो यहाँ पर नोकरेक है तो पहला सही हो जाएगा, तो हमारा जो आंसर आ जाएगा वो ए आ जाएगा। इस प्रकार से आप एलिमिनेशन एलिमिनेशन टेक्निक यूज करके इसको पता लगा सकते हो। तो ये मैप है नॉर्थ ईस्ट का, यहाँ पर नोकरेक है और यहाँ पर ये पहाड़ी भी है, तो ऐसे आप पता कर सकते हो। तो ये गारो, खासी, जयंतिया, ये तीन पहाड़ियाँ है। फिर ये ब्रेल रेंज है, ये भूटान, भूटान के बाद में यहाँ पे सीधा आ जाता है दाफला रेंज आ जाती है, यहाँ मिसमी है, पटकाई बूम है। तो आपको है ना ये सारी रेंज के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है जी। ये लोकताल लेके, ठीक है, मणिपुर में, लोकतक लेकर है मणिपुर में, तो ये चीज़ें आपको आइडिया है ना। ये रहा नामदफा जो कि अरुणाचल प्रदेश में, इसकी लोकेशन, तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। उसके बाद में ये क्वेश्चन कुछ और भी दे रहे, आप इसके ट्राई कर सकते हो। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है मेंस के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये एक एडिटोरियल है, तो इसको है ना आप हमारे Telegram channel से अच्छे से देख सकते हो। ये एडिटोरियल वन हेल्थ के बारे में बात करता है कि हेल्थ है उसको आप एक अप्रोच बना के देखोगे पूरे इंडिया तब जाके इसको सॉल्व किया जा सकता है। इसके बारे में काफ़ी अच्छा एडिटोरियल है, इसको देख सकते हो। उसके बाद में नमक से संबंधित एक एडिटोरियल है, इसको भी आप देख सकते हो, मेंस के पर्सपेक्टिव से काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, टेलीग्राम में आपको मिल जाएगा। फिर नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो आर्टिकल है जगजीत पदाविया है, उनको रीइलेक्ट कर दिया है इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड में, ये तीसरी बार इनको रीइलेक्ट कर दिया है, तो ये न्यूज में है। अब हम बात कर लेते हैं inter, international narcotics control board के बारे में। इसके बारे में बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ, नाइनटीन सिक्सटी एट में इसकी स्थापना हुई थी। ये एक क्वासी जुडिशियल बॉडी है। क्वासी जुडिशियल बॉडी का मतलब क्या होता है? अर्धन्यायिक बॉडी है, ठीक है। क्वासी जुडिशियल का मतलब होता है अर्धन्यायिक। अब अर्धन्यायिक क्या होता है? मतलब ये जुडिशरी की तरह भी काम करती है, इसके जो जजमेंट होते हैं, डिसीजन होते हैं, वो बाइंडिंग होते हैं, मतलब बाध्यकारी होते हैं, मानने ही पड़ते हैं। तो इसके जजमेंट होते हैं, डिसीजन होते हैं, बाध्यकारी होती है, क्वासी जुडिशियल बॉडी है। साथ ही साथ में ये इंडिपेंडेंट यानी स्वतंत्र रूप से काम करती है। अब काम क्या करती है? जो United Nation international drugs convention है ना, उसने जो भी रूल दिए हैं उसको इंप्लीमेंट करने का ये काम करती है। तो ये चीज़ें कुछ आइडिया होना चाहिए आपको। साथ ही साथ में इसकी स्थापना के बैकग्राउंड के बारे में बात करें तो दो संस्थाओं से मिलकर इसे बनाया गया था। कौन कौन सी दो संस्थाओं से मिलकर इसे बनाया गया था? पहली एक संस्था थी 1925 में एक इंटरनेशनल ओपियम कन्वेंशन हुआ था, यानी कि इंटरनेशनल जो ड्रग्स वगैरह होता है ना उससे संबंधित एक कन्वेंशन हुआ था 1925 में, उसके तहत एक बॉडी स्थापित की गई थी। कौन सी बॉडी थी? परमानेंट सेंट्रल नारकोटिक्स बोर्ड, ठीक है, परमानेंट सेंट्रल नारकोटिक्स बोर्ड एक बॉडी थी, उसको प्लस एक बॉडी थी ड्रग्स सुपरवाइजरी बॉडी, इन दोनों को मिला के, इन दोनों को मर्ज करके ये बॉडी बनाई गई इंटरनेशनल नारकोटिक्स बोर्ड। तो कौन कौन सी बॉडी से मिलाकर बनाई गई है?
पहली परमानेंट सेंट्रल नारकोटिक्स बोर्ड कौन से कन्वेंशन के तहत? इंटरनेशनल ओपियम कन्वेंशन 1925 में ये बनाई गई थी। दूसरी ड्रग्स सुपरवाइजरी बॉडी, इसे 1931 में कन्वेंशन फॉर लिमिटेड, ये जो कन्वेंशन हुई थी इसके तहत इसे बनाया गया था। तो दो बॉडियों को मिलाकर इसे बनाया गया, इस चीज़ का भी आपको आइडिया होना चाहिए। अब इसमें मेंबर कितने होते हैं, सदस्य कितने होते हैं? तेरह सदस्य होते हैं, ठीक है। और इन सदस्यों का चुनाव किसके द्वारा किया जाता है? आर्थिक और सामाजिक काउंसिल है, economic and social council, Hindi medium आर्थिक एंड सामाजिक काउंसिल इकोसोस होती है, उसके द्वारा इसकी स्थापना की, मतलब इसके जो मेंबर होते हैं ना उनके चुनाव किया जाता है, इलेक्ट किया जाता है। ये चीज़ आपको ध्यान में होनी चाहिए। उसके अलावा कुछ मेंबर तो डब्ल्यू डब्ल्यू एच ओ के द्वारा भी चुनाव किए जाते हैं। इतनी डिटेल रखने की आपको पता हो जरूरत है नहीं, बहुत तो ये तो बहुत बेसिक बेसिक चीज़ हो गई, ठीक है। अब ये काम क्या करता है, अगर कहीं इलीगल ट्रेड हो रहा है, इलीगल मैन्युफैक्चरिंग हो रही है तो उसको रोकना, अगर अवैध ट्रैफिकिंग हो रही है तो उनको रोकना, ये सारे इसके काम है। तो ड्रग्स से रिलेटेड जो भी है ना समस्या, उनको सुधारने का काम करती है। ऐसे कुछ ड्रग्स है, कुछ केमिकल्स है, उन्हें रोकने का भी ये काम करती है। उनके जो पर्यटन है, उनका जो एक तस्करी हो रही है उसे रोकने का ये काम करती है। तो ये पूरा आर्टिकल था हमारा इंटरनेशनल नारकोटिक्स बोर्ड कंट्रोल के बारे में। अब बात कर लेते हैं भारत ने इससे संबंधित क्या समझ जो सुधार लिए, क्या इनिशिएटिव लिए इसे कम करने के लिए। तो भारत ने है ना जो नारकोटिक्स होते हैं, जो ड्रग्स होते हैं, उसे कम करने के, उसके लड़ने के लिए बहुत सारे जो इनिशिएटिव लिए। कौन कौन सी है? पहला, भारत ने एक अधिनियम बनाया है। कौन सा एक्ट बनाया है? Narcotics drugs and psychotropics substance, ये नाइनटीन एटी फाइव, उन्नीस सौ पिचासी का एक अधिनियम था, ठीक है। हिंदी मीडियम ये देख लो, अधिनियम का नाम क्या है? स्वापक औषधि मन प्रभावी पदार्थ एनडीपीसी अधिनियम उन्नीस सौ पिचासी, ये अधिनियम बनाया गया था। तो ये एनडीपीसी अधिनियम क्यों बनाया गया था? इसका मुख्य उद्देश्य था भारत में जो मादक पदार्थ होते हैं, जो नुकसानदायक होते हैं ड्रग्स वगैरह, उनकी बिक्री, उनकी खपत, उनके उत्पादन पर रोक लगाना, उन्हें नियंत्रण करने के लिए ये अधिनियम बनाया गया था। बहुत ही ज़्यादा इसके प्रभाव है, ठीक है। तो इस अधिनियम का याद रखना, इसके तहत एक बॉडी भी बनाई गई थी, हम आगे देखेंगे, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट एक्ट हो जाता है, काफ़ी न्यूज़ में भी रहा है। अभी आपने देखा होगा, अभी आपने देखा होगा काफ़ी ज़्यादा ये न्यूज़ में भी रहा है, तो इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। उसके बाद में भारत ने नशा मुक्त अभियान चलाया था। ये जो नशा मुक्त अभियान है 2020 में चलाया गया था और इसमें तीन आयामी था। तीन आयामी कैसे? इसमें पहले तो नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड होता है, ये काम क्या करता है? ये जो ड्रग्स वगैरह होता है उसे नियंत्रण करने का काम करता है। उसके बाद में नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड के बाद में क्या होता है? नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो है, वो नियंत्रण करने का काम करेगा, ड्रग्स वगैरह है उनको नियंत्रित करने का काम करेगा। उसके बाद में जो ये सोशल मिनिस्ट्री है, ठीक है, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय है, सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री है, ये क्या करेगी? ये जागरूकता फैलाने के काम करेगी। तो पहला देखा नारकोटिक्स ब्यूरो जो कि रोकेगी, फिर सामाजिक मंत्रालय वो अवेयरनेस फैलाएगी, और तीसरी है स्वास्थ्य विभाग। ये जो स्वास्थ्य डिपार्टमेंट, हेल्थ डिपार्टमेंट है, ये क्या करेगा? किसी को अगर नशा लग गया है उसका पुनर्वास करना, उसे रोकना, उसकी समस्या का सुधार करना, नशा छुड़वाना, ये सारे काम है इस डिपार्टमेंट के द्वारा किया जाएंगे। तो एक तीन आयामी दृष्टिकोण अपनाता है। उसके बाद में एक और प्रोग्राम हमारा नशीली दवाओं की मांग में कमी राष्ट्रीय कार्य योजना, ये 2018 की कार्य योजना है।
इस योजना में क्या था? इस योजना में यह था कि दवाओं की लत लगी है उसे किस प्रकार से छुड़वाया जा सकता है, इसके लिए योजना लाई गई थी। फिर अंतर्राष्ट्रीय सहयोग के लिए भी भारत काफ़ी ज़्यादा कोशिश कर रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय संधियाँ है, सहयोग है, उनके माध्यम से इसे रोका जा सके। इसके लिए नारकोटिक्स कन्वेंशन भी बनाई गई है, और भी जो कन्वेंशन है उसका भारत भागीदार भी है। तो ये पूरा नारकोटिक्स से संबंधित भारत की पहलों के बारे में था। अब हम नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के बारे में देख लेते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट बॉडी है, इसके बारे में बात करें तो ये इंपॉर्टेंट हो जाती है कि यूपीएससी इस पर क्वेश्चन पूछ सकती है क्योंकि न्यूज़ में थी। देखो इसके बारे में बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई थी? 1986 में, 1986 में इसकी स्थापना हुई थी। कौन से एक्ट के तहत इसकी स्थापना हुई थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, डेफिनेटली क्वेश्चन बन सकता है, कौन से एक्ट के तहत इसकी स्थापना हुई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी NDPS act, narcotics drugs and psychotropic substance act 1985, 1985। अभी हमने ऊपर देखा था ना, ये एक्ट है, इसके तहत NCB narcotics board, narcotics control board की स्थापना हुई थी। ठीक है, याद रखना narcotics drugs and psychotropic substance act है 1985 का, उसके तहत नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की स्थापना हुई है। मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है, अगर एक्ट के तहत हुई है इसका मतलब है स्टेचरी बॉडी है, वैधानिक निकाय है, ये चीज भी पता होना चाहिए। कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है? तो ये मिनिस्ट्री आती है होम अफेयर्स, गृह मंत्रालय के अंतर्गत आती है। तो ये चीज भी आपको आइडिया होना चाहिए कौन सी मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है, गृह मंत्रालय के अंतर्गत एक अपेक्स बॉडी यानी शीर्ष की संस्था है। ठीक है जी, इसमें एक इंपॉर्टेंट ऑपरेशन हुआ था, कौन सा operation? Operation trans. Operation trans हुआ था 2019 में, किससे संबंधित था? अगर है ना उस टाइम क्या होता था, आपने देखा होगा ये पोस्ट ऑफिस वगैरह होते हैं, इनके थ्रू होता ना जो पार्सल वगैरह, उनमें ड्रग्स भेजे जा रहे थे। तो इस पूरे रैकेट को पर्दाफाश करने में ये एक ऑपरेशन चलाया गया था। तो इसमें एक जो एनसीबी थी उसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। तो ऑपरेशन ट्रांस के बारे में थोड़ा बहुत आपको आइडिया होना चाहिए किससे संबंधित था और क्या था इसमें। फिर ये जो हमारा एक आर्टिकल है संविधान का सैंतालीस फोर्टी सेवन, ये किससे संबंधित है? ये डीपीएसपी का है, director principle of state policy, यानी कि संविधान की जो नीति निर्देशक तत्व उससे संबंधित है। इसमें कहा गया है आर्टिकल 47 में कि जो हमारे देश में ड्रग्स वगैरह हैं उनको रोकथाम के लिए सरकार को प्रयास करने चाहिए, तो उसको भी मजबूत करने का काम करती है। हमारे जो अनुच्छेद 47 है उसको भी मजबूत करने का काम करनी, उसको प्रेरित करने का काम करती है। इसके अलावा भी इसमें कुछ और चीज़ें दे रखी है, लेकिन जैसे कि इसमें एक फंड की घोषणा की गई है, ये जो ड्रग्स वगैरह होते हैं उसे रोकने के लिए और लोगों को ड्रग्स छुड़वाने के लिए, इसके दुरुपयोग को रोकने के लिए एक नेशनल फंड भी बनाया गया है, इस फंड का यूज़ किया जाएगा। साथ ही साथ में इसमें जो सज़ा है ना वो 10 से 20 वर्ष की सज़ा दी जा, दी जा सकती है। अगर कोई व्यक्ति इसके तहत अपराधी पाया जाता है तो 10 से 20 वर्ष की सज़ा इसमें दी जा सकती है। और साथ साथ में जुर्माना भी लगाया जा सकता है, 2 लाख रुपए तक का जुर्माना भी लगाया जा सकता है। ये जो है ना एनसीबी, ये किसी को गिरफ्तार कर सकती है, सर्च कर सकती है, ये अपने मन से जुर्माना भी लगा सकती है। ये सारी चीज़ें वो एनसीबी के द्वारा की जा सकती है। और केंद्र सरकार इसके तहत प्राधिकरण का भी गठन कर सकता है। तो ये हमारा पूरा आर्टिकल था एनसीबी के बारे में, ये पूरा डिटेल में हमने देख लिया। तो चलते हैं हमारे नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो सी डोम से संबंधित है। सी डोम इसराइल का एक डिफेंस सिस्टम, इसके बारे में। तो सी डोम को देखने से पहले इस पूरे सिस्टम को समझ लेते हैं। एक होता है सिस्टम आयरन डोम, कहाँ का ये आयरन डोम? इसराइल का सिस्टम। इसमें क्या होता है, ये देखो रेडार है, कोई भी मिसाइल है इसराइल पे मिसाइल दागेगा तो ये रेडार है, ये रेडार इसको कैप्चर करेगी। अब ये रेडार कैप्चर करेगी तो ये सूचना किसको भेजेगी, रेडार है, ये रेडार सिस्टम सूचना भेजेगी कंट्रोल सेंटर को। अब कंट्रोल सेंटर क्या करेगा, इस सूचना को पकड़ेगा, फिर देखेगा ये क्या चीज़ है, फिर इसको जो अगर इसको लगेगा कोई मिसाइल आ रही है तो ये सूचना भेजेगा मिसाइल फ्लर्टिंग यूनिट को। अब ये मिसाइल फ्लर्टिंग यूनिट है ना, इस मिसाइल के ये सामने, मतलब ये मिसाइल इधर से आ रही तो इसके सामने एक मिसाइल लॉन्च करेगी और हवा में इसको नष्ट कर देगी, नष्ट नाबूद कर देगी। इससे क्या होगा, ये जो है जगह ये पूरी सिक्योर रहेगी। इस प्रकार का ये सिस्टम है। अब इसमें कौन सी मिसाइल यूज होती है, तामिर इंटरसेप्टर मिसाइल इसमें यूज होती है। तो ये नाम भी थोड़ा बहुत आपको आइडिया होना चाहिए। तो ये पूरा सिस्टम होता है आयरन डोम में। कहाँ का ये, इजराइल का है। इस प्रकार से ये पूरा काम करता है। अभी है ना, ये तो हम आयरन डोम की बात करते हैं। सी डोम क्या है, सी डोम सेम इजराइल का है, सेम प्रकार का सिस्टम है। आयरन डोम है वो इजराइल के लैंड पर, यानी इजराइल का जमीनी भाग है वहां पर बनाया गया। बट जो सी डैम होगा ना वो समंदर पे, मतलब इजराइल के जो जहाज वगैरह होंगे वहां पर ये बनाया गया है। तो सी डोम और आयरन डोम में फर्क इतना ही है, सी डोम है मुख्य जमीन पर है, लैंड पर है, और जो सी डोम है मतलब आयरन डोम है वो जमीन पर है, और सी डोम है, सी का मतलब समुद्र ले, ये वाला समझ लो, सी का मतलब समंदर, तो समंदर में जहाज पर इससे बनाया गया। तो काम सेम ही करेगा, सेम तरीके से काम करेगा। तो सी डोम इजराइल का आयरन डोम रक्षा प्रणाली का संस्करण है। इसमें क्या होगा, शत्रु जो भी मिसाइल वगैरह लॉन्च करेगा उसको नष्ट करने का काम करेगा। फिर इसमें अलग अलग चीज़ें यूज की जाएगी, जैसे इसमें जर्मनी का वो एक परीक्षण यूज किया जाएगा, जर्मन जो वॉरफेयर होता है वो यूज़ किया जाएगा। इसके अलावा इसमें तामिर इंटरसेप्टर होता है, मॉड्यूलर यूज़ होता है, कंट्रोल कमांड यूज़ होता है, ये सारा सिस्टम होता है। हमने सिस्टम देख लिया किस प्रकार से ये काम करता है। तो सी डोम के बारे में पता होना चाहिए, सी डोम कहाँ का है, जर्मनी का है। बस इतना आपको आइडिया, सॉरी इजराइल का है और किस प्रकार से काम करेगा इतना आपको आइडिया होना चाहिए। अब सी डोम के बारे में देख लिया, चलते हमारे एक आप ये चीज़ भी पता रखना, एस फोर हंड्रेड वो भारत का है, जो भारत ने रसिया से खरीदा है, वो भी इसी प्रकार से काम करता है। तो उसके बारे में थोड़ा बहुत आपको आइडिया होना चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो किससे संबंधित, United Nation Human Right Commission से संबंधित, संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार कमीशन से संबंधित है। क्यों न्यूज़ में अभी इसका पचपनवा सत्र आयोजित हुआ था। इस दौरान मानवाधिकार जलवायु परिवर्तन, मतलब जो मानवाधिकार है, human right plus climate change, इन दोनों को मिक्स करके एक विशेषज्ञ की नियुक्ति की गई है जो इन दोनों पे काम करेगा। यूएनएचआरसी है ना, यूएनएचआरसी मतलब संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद है, इसने 2021 में मानवाधिकार और जलवायु से परिवर्तन मतलब दोनों को मिलाकर एक संकल्प ऑलरेडी जारी किया जा चुका है। देखो क्या होता है, जो ह्यूमन राइट है ना, मतलब मानवाधिकार है, वो क्लाइमेट चेंज से जुड़े हुए हैं। अगर क्लाइमेट चेंज होगा तो इसका नुकसान किसको होगा, इंसानों को ही होगा। और सबसे ज़्यादा कौन से इंसान प्रभावित हो गए, जो गरीब है, जो वनरेबल सेक्शन है, वो ज़्यादा प्रभावित होगा।
तो अब अगर वो प्रभावित होगा तो उसका रेस्पॉन्सिबल कौन है? जो क्लाइमेट चेंज कर रहे हैं वो रेस्पॉन्सिबल है। और कौन करे क्लाइमेट चेंज? बड़ी बड़ी कंपनियां, बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट वो कर रहे हैं। तो ये ह्यूमन राइट से प्रभावित हुए ना, इसके मानवों के अधिकार प्रभावित हुए। तो ये है ना पूरा इस प्रकार से काम करता है। तो दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, दोनों एक दूसरे के साथ मिलकर काम करते हैं। किस में काम करते हैं? ये दोनों साथ में कार्य करते हैं। अगर मानव अधिकार को आप प्रोटेक्ट नहीं करोगे, जलवायु परिवर्तन है वो उसको नुकसान करेगा। ये किसका कहना है? ये इसी का कहना है, यूएनएचआरसी का। अब एक आईपीसीसी होता है, international panel on climate change, इसने भी सेम ही बात करी थी कि जलवायु परिवर्तन आएगा, उसको जो वनरेबल सेक्शन होता है उस पर सबसे ज़्यादा प्रभाव देखने को मिलेगा। इसमें भी ये बात की गई है। तो कुछ ऊर्जा के स्रोत होते हैं उसको बचाना है, जो वैकल्पिक ऊर्जा के स्रोत है उनको बढ़ावा देना है, ये सारी चीज़ें करके आप इसे सिक्योर कर सकते हो, इसे रोकने का प्रयास कर सकते हो। क्या इसके संबंधित कुछ प्रयास किया गया? हाँ, इससे संबंधित कुछ प्रयास भी किया गया, जैसे पेरिस समझौता किया गया था, वो इसके संबंधित किया गया था ताकि जो क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसे रोका जा सके। उसके अलावा जो मानवाधिकार जलवायु परिवर्तन पर जिनेवा संकल्प हुआ था 2015 में, वो भी इसी को आगे बढ़ाने का काम करता है। ठीक है, भारत ने भी कुछ योजना चलाई है। क्या क्या चलाई है भारत ने? भारत में तो हमारा जो संविधान का अनुच्छेद इक्कीस है वो भी यही बात करता है कि जो जीवन जीने का अधिकार है उसमें जो पर्यावरण का सुरक्षा है, जलवायु परिवर्तन का प्रभाव है, वो एक मुख्य अधिकार है। उसके साथ साथ हमने पर्यावरण संरक्षण अधिनियम भी बना रखा उन्नीस सौ छियासी का, वो भी महत्वपूर्ण अधिनियम हो जाता है इससे संबंधित। कुछ सिद्धांत भी है, थोड़ा बहुत आपको आइडिया होना चाहिए। एक सिद्धांत होता है अंतरपीढ़ीगत समानता का सिद्धांत, यानी प्रिंसिपल ऑफ इंटरजनरेशनल इक्वलिटी। इसमें क्या है, इसमें यह कहा जाता है कि आप जितनी चीज़ें यूज कर रहे हो ना, वो चीज़ें आपकी आने वाली पीढ़ियों को भी मिलनी चाहिए। ऐसा किसमें कहा जाता है? ऐसा अंतरपीढ़ीगत समानता के सिद्धांत में कहा जाता है। तो थोड़ा बहुत इसके बारे में आपको आइडिया होना चाहिए। इसके बाद हमारा नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो डब्ल्यूटीओ की ग्लोबल ट्रेंड आउटलुक रिपोर्ट के बारे में। ये क्या है? Global trend outlook statistics report के बारे में। तो ये किसने रिलीज करी है? डब्ल्यूटीओ ने रिलीज की। पहली बात तो आपको ये पता होना चाहिए, global trend outlook statistics report किसने रिलीज की है? ये डब्ल्यूटीओ में। इसमें जो बातें की गई है ना, वो इतनी थोड़ी बहुत ध्यान रखने की आपको आवश्यकता कम ही है, बिकॉज कि इससे संबंधित डायरेक्ट प्रीलिम में क्वेश्चन आ जाए वो बहुत ही कम है। ये पता होना चाहिए global trend outlook and statistics report है वो किसने रिलीज की? डब्ल्यूटीओ ने की है। क्या बातें कही है? बातें यही की है कि जो व्यापार के संबंध है ना, विखंडन यानी फ्रेगमेंटेशन, उसमें कुछ संकेत देखने को मिले। क्या संकेत देखने को मिली है कि देखो इंटरमीडिएट चीज होती है, इंटरमीडिएट यानी मध्यस्थ वस्तु क्या होती है? ये है ना, आपको पेन बना रहे हो तो ये पेन है, ये फाइनल पेन है, ये रॉ मटेरियल है, प्लास्टिक वगैरह है, तो ये बीच वाला है ना, यानी कि तो प्लास्टिक भी है इसमें, जो रॉ मटेरियल के बाद की चीज़ें, इसे इंटरमीडिएट कहा जाता है। तो इस चीज़ों का जो व्यापार है उसमें कमी देखने को मिली। क्यों हुई है? कई देशों के मध्य ट्रेड वॉर चल रहे हैं, जैसे चाइना से ट्रेड वॉर चल रहे हैं, यूएस के, इनके कारण जो इंटरमीडिएट वस्तु होती है इनके व्यापार में कमी देखने को मिली है। साथ ही साथ में कुछ ट्रेड रूट जैसे कि पनामा ट्रेड रूट है, इसमें कमी देखने को मिल रही है। स्वेज कैनाल का ट्रेड रूट है जो 12% इसमें ट्रेड चलता है, उसमें कमी देखने को मिल रही है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा वॉर देखने को मिल रहे हैं। अभी स्वेन में है जो यूतीज है, यहूतीज है जो यमन में है, इन्होंने यहाँ पर हमला कर दिया है, तो यहाँ पर ये सारे जो ट्रेड है वो प्रभावित हो चुका है। तो ये सारे इस वजह से जो ट्रेड रूट है वो भी प्रभावित हुए, इनकी वजह से जो व्यापार है उसमें कमी देखने को मिली है। तो भारत ने इस व्यापार को बढ़ाने के लिए कुछ प्रयास किए क्या? तो भारत ने जापान ऑस्ट्रेलिया के साथ मिलकर ये एक सप्लाई रेजिडेंट इनिशिएटिव बनाया। इसके साथ साथ में भारत कुछ और आर्थिक कॉरिडोर भी बना रहा है, आर्थिक गलियारे भी बना रहा है, जैसे कि मध्य पूर्व यूरोप आर्थिक गलियारा है, इंडो पैसिफिक इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट ये आई I P F भी बना रहा है। तो साझेदार देशों के साथ में मिलकर भारत बहुत प्रयास कर रहा है ताकि जो व्यापार है उसको स्मूथ रूप से आगे बढ़ाया जा सके, इसके लिए भी काम कर रहा है। तो ये थोड़ा बहुत इसके बारे में आइडिया होना चाहिए, ज़्यादा इंपॉर्टेंट था नहीं। उसके बाद में एनजीटी के बारे में, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के बारे में क्यों न्यूज़ में इसने कुछ पंजाब सरकार को कहा है, तो हमारी ये आर्टिकल तो इंपॉर्टेंट है नहीं, न्यूज़ हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं, हमारे लिए आर्टिकल इंपॉर्टेंट हो जाता है। एनजीटी के बारे में बात कर लेते हैं। एनजीटी के बारे में बात करें तो इसकी स्थापना 2010 में हुई थी। कौन से एक्ट के तहत हुई थी? नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट है अधिनियम, उसके तहत इसकी स्थापना की गई थी। इसकी स्ट्रक्चर के बारे में बात करें तो इसमें कितने मेंबर होते हैं? मिनिमम 10, मैक्सिमम 20 मेंबर है, वो जुडिशियल होते हैं, यानी कि 10 से कम से कम 10 और ज़्यादा से ज़्यादा 20 मेंबर होते हैं, वो जुडिशियल यानी कि न्यायिक सदस्य होते हैं जो न्यायालय से जुड़े हुए होते हैं। और 10 और 20, मिनिमम 10 और 20 ये होते हैं विशेषज्ञ, यानी कि 10 या 20 ये तो होते हैं जुडिशियल, फिर 10 और 20 ये होते हैं विशेषज्ञ, मतलब टोटल या तो मिनिमम 20 या 40 ये टोटल इसमें मेंबर होते हैं। ठीक है, योग्यता क्या है जुडिशियल के लिए? योग्यता यही है कि वो या तो सुप्रीम कोर्ट के जज हो या हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हो, वो इसके जुडिशरी के मेंबर बन सकते हैं। मतलब योग्यता सिंपल सी यही है, अगर आपको मेंबर बनना है इसका एनजीटी का और वो भी जुडिशियल मेंबर बनना है तो आप तो या तो सुप्रीम कोर्ट के जज हो या फिर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हो, तो इसके मेंबर बन सकते हो। और विशेषज्ञ के लिए वो आप विशेषज्ञ हो किसी फील्ड में तो बन सकते हो। कार्य क्या करती है? ये एक न्यायिक निकाय है, यानी कि जो जुडिशरी की तरह कार्य करती है। क्या करती करती है? पर्यावरण के जुड़े हुए कोई भी मामले होते हैं उस पर ये निर्णय देने का काम करती है। ठीक है, पर्यावरण से जुड़े हुए कोई भी दिक्कत है उसमें ये निर्णय देने का काम करती है। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। इसके साथ साथ में इसके जो निर्णय होते हैं ना, क्या वो बाइंडिंग होते हैं? हाँ, इसके निर्णय बाइंडिंग होते हैं। अगर एक बार ये निर्णय दे वो बाध्यकारी होते हैं। तो इसी प्रकार से ये जो निर्णय देती है वो एक न्यायालय की तरह ही देती है। तो आपको पता है अगर आपको इसमें आवेदन करना है, इसके खिलाफ कोई भी कार्रवाई करनी है, मतलब एनजीटी ने कोई निर्णय दे दिया है और आपको इसके खिलाफ जाना है सुप्रीम कोर्ट में, तो वो छः महीने के भीतर भीतर जा सकते हो। अगर छः महीने के भीतर भीतर आप नहीं जाते हो, छः माह के भीतर भीतर सुप्रीम कोर्ट में नहीं जाते हो, तो वो वैलिड नहीं माना जाएगा। तो अपील करना है तो सीधा सुप्रीम कोर्ट में कर सकते हो, और करना है वो छः महीने के भीतर भीतर ही करना है। तो ये चीज़ें आपको आइडिया होना चाहिए कि एक एनजीटी बॉडी है, एनजीटी के द्वारा बनाया गया था, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल अधिनियम 2010 के तहत बनाया गया था। वैधानिक निकाय है, मेंबर कितने होते हैं? मिनिमम 10, अधिकतम 20। ये न्यायिक सदस्य, वापस 10 और 20 ये विशेषज्ञ सदस्य। योग्यता क्या होनी चाहिए? सुप्रीम कोर्ट का जज हो या chief justice of in high court हो। उसके अलावा कार्य क्या करती है? न्यायालय की तरह काम कार्य करती है, निर्णय होते हुए बाध्यकारी होती है, एक बार जिसको बोल दिया वो चीज़ करनी पड़ेगी। उसके बाद में इसके खिलाफ अगर अपील करनी है तो छः महीने के भीतर भीतर सुप्रीम कोर्ट में आप अपील कर सकते हो, सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकते हो। ठीक है, और किस किस सिद्धांत पर कार्य करती है? प्राकृतिक न्याय के सिद्धांत पर काम करती है, यानी कि जो नेचुरल का सिद्धांत होता है, प्रकृति का जो सिद्धांत होता है, नेचुरल जस्टिस, उसके सिद्धांत पर काम करती है। अब आपको हो गए जो हमारे अधिनियम वगैरह नहीं, उसके सिद्धांत पे काम नहीं करती, नेचुरल जस्टिस का सिद्धांत है उसके सिद्धांत पर यह कार्य करती है। पहले देखती है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट हो रहा है नहीं हो रहा है, जो पूर्वोत्तर सिद्धांत है वो क्या है, प्रदूषक है जो प्रदूषण कर रहा है वो भुगतान करेगा, इस प्रकार से ये देख के निर्णय करती है। शक्तियाँ क्या है? सिविल न्यायालय के समान इसकी शक्तियाँ हैं, मामले की सुनवाई कर सकता है, संज्ञान ले सकता है, खुद ही खुद स्वतः संज्ञान यानी सुमोटो एक्शन ले सकता है, किसी का मुआवजा कर सकता है, क्षतिपूर्ति करवा सकता है, राहत देने का भी काम कर सकता है। इसके खिलाफ अपील करनी है तो अपील आप सुप्रीम कोर्ट में कर सकते हो नब्बे दिनों के भीतर, और निर्णय को छह महीने के भीतर मानना होगा। फिर आदेश होते हैं वो बाध्यकारी होते हैं, इसके जो अलग अलग संस्थाएं अलग अलग जगह पर होती है, जैसे कि नॉर्थ में है, मध्य में है, अलग अलग जगह पर इसकी संस्था है। मुख्य जो संस्था कहाँ पर है? मुख्य संस्था इसकी दिल्ली में है। कौन कौन सी, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है, कौन कौन से एक्ट के तहत ये काम करती है? तो सात प्रकार के जो कानून है उसके तहत ये निर्णय देती है। कौन सा? वाटर पॉल्यूशन एक्ट है, फिर वाटर जो टैक्स एक्ट है, देखो दो चीज़ अलग अलग है, वाटर पॉल्यूशन एक्ट आ रहा है यहाँ पे 1974 का, फिर वाटर जो टैक्स से जुड़ा हुआ एक्ट है 1977 का वो आ रहा है, फिर वन संरक्षण अधिनियम 1980 का आ रहा है, फिर वायु प्रदूषण अधिनियम 1981 का आ रहा है, फिर पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 का आ रहा है, लोक दायित्व बीमा अधिनियम, एक आप इसमें कंफ्यूज हो जाओगे कि लोक दायित्व बीमा अधिनियम ये तो नहीं आएगा बट ये आएगा, ठीक है। एक आप हो जाओगे वाइल्ड लाइफ अधिनियम है वो भी आएगा, वो नहीं आ रहा है, तो वाइल्ड लाइफ वाला नहीं आ रहा है, लोक दायित्व वाला आ रहा है। तो जल है, जल से जुड़े दो है, एक वन से, एक वायु से, एक पर्यावरण से, लोक दायित्व, सात अधिनियम है उनके तहत ये निर्णय देता है। मोस्ट इंपोर्टेंट चीज है, डेफिनेटली क्वेश्चन बन सकता है इन पे, ठीक है जी। अब हमारा नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है क्यूरेटिव पिटीशन से संबंधित है, उपचारात्मक याचिका के बारे में। क्या होती है क्यूरेटिव पिटीशन? न्यूज इंपॉर्टेंट है नहीं, क्यूरेटिव पिटीशन के बारे में बात करें तो ये ऐसी पिटीशन होती है जो कि अंतिम उपाय होता है। इसके बाद में आप है ना सीधे राष्ट्रपति से समाधान मांगो, नहीं तो कोई उपाय नहीं है, यानी कि अंतिम संवैधानिक रूप से उपाय है, ठीक है। अब ये कब आती है? जब पुनर्विचार याचिका, मतलब आपने सुप्रीम कोर्ट में पहले हाई कोर्ट में आपके खिलाफ कोई फैसला आ गया, वो सुप्रीम कोर्ट में गया अपील की, सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया, आप इससे मतलब खुश नहीं हो, ठीक है, आपको लगता है मेरे साथ गलत हुआ, तो आप सुप्रीम कोर्ट में बोलो बोलोगे कि इस पर पुनर्विचार करो। पहले नॉर्मल केस था सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है, उसके बाद में बोला कि मेरे को पसंद नहीं है, मतलब एक बार पुनर्विचार करो, तो सुप्रीम कोर्ट ने पुनर्विचार कर लिया। कौन से अधिनियम के तहत, सॉरी कौन से अनुच्छेद के तहत, अनुच्छेद 137 के तहत सुप्रीम कोर्ट है वो अपने कोई भी जो भी मामला होता है उसका पुनर्विचार कर सकता है। तो एक बार पुनर्विचार कर लिया, फिर भी आपको लगता है कि नहीं मेरा जो भी था ना मामला उसमें मेरी तरफ से सही सुनवाई नहीं हुई है, मुझे लगता है कि मेरे साथ गलत हुआ है, मुझे सुना नहीं गया है, तो इसके तहत है ना सुप्रीम कोर्ट क्यूरेटिव पिटीशन के तहत सुनवाई कर सकता है। मतलब पहले पुनर्विचार याचिका होनी चाहिए, पुनर्विचार याचिका अगर आपकी खारिज हो जाती है, पुनर्विचार याचिका पर सुनवाई नहीं होती है, तो ही सुप्रीम कोर्ट इस पर सुनवाई करेगा। तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। जो क्यूरेटिव पिटीशन है वो लास्ट ऑप्शन है, पुनर्विचार वगैरह सब हो गया, उसके बाद में क्यूरेटिव पिटीशन आती है।
कोई क्यूरेटिव पिटीशन है उसका संविधान में कोई उल्लेख नहीं है। देखो पुनर्विचार जो याचिका है उसका संविधान में उल्लेख किया गया है, बट जो क्यूरेटिव पिटीशन है, जो उपचारात्मक याचिका है, जो लास्ट ऑप्शन है, उसका संविधान में कुछ नहीं लिया गया है, मतलब संविधान में इसका कोई वर्णन नहीं है। ये अवधारणा है ना, सुप्रीम कोर्ट का एक केस था, कौन सा केस था? रूपा हुर्रा बनाम अशोक हुर्रा, इस केस में ये जो अवधारणा आई थी, यानी कि संविधान में इसका वर्णन नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का एक केस था रूपा हुर्रा बनाम अशोक हुर्रा, उसके बाद में ये उसके बाद में आई थी। अब संविधान में तो है नहीं, बट संविधान में एक चीज़ है कि संविधान में बात करी कि सुप्रीम कोर्ट है ना अनुच्छेद 142 के तहत पूर्ण न्याय करने के लिए कोई भी सुनवाई कर सकता है। ये जो पूर्ण न्याय की जो है ना, पूर्ण न्याय की शक्ति सुप्रीम कोर्ट की, इसके तहत ही क्यूरेटिव पिटीशन काम कर सकता है। ऐसा नहीं लिखा गया क्यूरेटिव 142 में कि यहाँ पर क्यूरेटिव पिटीशन का कोई जिक्र हो, नहीं, ऐसा नहीं लिखा गया। इसमें लिखा गया सुप्रीम कोर्ट पूर्ण न्याय की शक्ति रखता है, क्यों पूर्ण न्याय के लिए सुप्रीम कोर्ट कोई भी जजमेंट दे सकता है, कोई भी कार्य कर सकता है। ये बात कही गई आर्टिकल 142 में। तो क्यूरेटिव पिटीशन है वो इसके तहत ही आती है। अब ये कब दी जा सकती है? ये तब दी जा सकती है जब पहले तो आपके प्राकृतिक जो न्याय का सिद्धांत है उसका उल्लंघन हुआ हो, साथ ही साथ में न्यायाधीश है ना उसके हित नहीं हो, उसने पता नहीं किया कि भाई किस मामले में ये निर्णय था, उसके बाद में आपको लगता है आपके साथ में पक्षपात हुआ है, निर्णय में ना वो प्रतिकूल प्रभाव पड़ रहा हो, तभी जाके क्यूरेटिव पिटीशन दर्ज की करवा जा सकती, नहीं तो नहीं करवा जा सकती। तो थोड़ा बहुत आइडिया उसके बारे में होना चाहिए। नेक्स्ट जो आर्टिकल है मिथेनॉल के बारे में, न्यूज़ इंपॉर्टेंट है नहीं हमारे लिए, कुछ सैनिटाइजर वगैरह था वापस भेज दिए, न्यूज़ नहीं है। हम बात कर लेते हैं मिथेनॉल के बारे में। मिथेनॉल है ना, जिसका सूत्र है सी एच थ्री ओ एच, ठीक है, इसे वुड एल्कोहल भी कहा जाता है। इसकी जो विशेषता क्या है, हल्का होता है, तीखा होता है और गंध होता है ना वो थोड़ी तीखी टाइप की होती है। ये रंग मतलब रंग इसका कोई भी नहीं होता, कलरलेस होता है। और ये जो होता है वाष्पशील होता है, हवा में उड़ जाता है। साथ ही साथ में जल में ये घुलने होता है, कभी भी जल में घुल सकता है। और ये ईंधन के रूप में भी इथेनॉल को यूज किया जा सकता है, सॉरी मिथेनॉल को, इथेनॉल नहीं मेथेनॉल की बात हो रही है, मेथेनॉल को ईंधन के रूप में यानी कि जो हमारा गाड़ियाँ वगैरह होती है वहाँ पर भी इसे यूज किया जा सकता है। उपयोग क्या क्या होता है, ईंधन के रूप में भी कर सकते हो, सिंथेटिक जो कलर वगैरह होता है उसमें भी किया जा सकता है, जो फार्मास्यूटिकल होता है उसमें भी, इत्र वगैरह जो परफ्यूम वगैरह होते हैं उसमें भी इसका उपयोग किया जा सकता है। मेथेनॉल होता है उसके उपचार किस किस में किया, मेथेनॉल का है ना कई ज़्यादा उपयोग भी इसका किया जा सकता है और इसके साइड इफेक्ट भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलते हैं। इसमें कई बार दिल का दौरा पड़ सकता है, मृत्यु भी हो सकती है, आपका जो पूरा तंत्रिका तंत्र है ना, पूरा सिस्टम वो फेल हो सकता है इसके कारण, तो इसके नुकसान भी बहुत ज़्यादा देखने को मिल सकते हैं। इसलिए अभी इस पर कुछ बा, बात चल रही है और यूएस में इसको वापस भी बुला लिया गया। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो हेपेटाइटिस रिपोर्ट से संबंधित है। 2024 की हेपेटाइटिस रिपोर्ट जारी कर दी है। सबसे पहले रिपोर्ट कौन जारी करता है? W H O. Hepatitis report कौन जारी करता है? W H O. तो पहली बात आपको ये पता होनी चाहिए। अब ये बात में क्या कहाँ से मामले आ रहे हैं इसके बारे में कुछ ज़्यादा आइडिया नहीं रखना है। इसमें सिंपल सी बात कही कि, कि भारत है ना वो ज़्यादा रेस्पॉन्सिबल है। भारत में ग्यारह परसेंट जो मामले हैं वो भारत से आ रहे हैं और भारत में है जो बीस ये वो भारत और चीन में ज़्यादा देखने को मिल रही है। पहले नंबर पर चीन है, दूसरे नंबर पर भारत है। यहाँ पर इतने ज़्यादा मामले देखने को मिल रहे हैं।
अब हेपेटाइटिस के बारे में बात करें, हेपेटाइटिस के बारे में, तो इसमें क्या होता है, लीवर होता है ना, लीवर में सूजन आ जाती है, ठीक है, लीवर में सूजन आ जाना हेपेटाइटिस का लक्षण है। ये एक संक्रामक रोग है। संक्रामक का मतलब क्या होता है, एक इंसान से दूसरे इंसान में फैलता जाता है, ठीक है, कॉन्टिजिनियस रोग है, एक इंसान से दूसरे इंसान में आसानी से फैलता है। किस किस से फैलता है, ये मतलब शराब से फैल सकता है, ठीक है, मतलब गैर संक्रामक भी लोगों से दवा है इनसे भी फैल सकता है। इसमें अलग अलग होता है, A B C D E अलग अलग प्रकार का होता है। इसमें थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है, ज़्यादातर तो नहीं होता, वैसे तो सेम ही होते हैं, पर थोड़ा बहुत डिफरेंस होता है। कुछ में बुखार ज़्यादा हो जाता है, कोई लीवर को ज़्यादा इन्फेक्ट करता है। तो इसमें बी और सी है ना, ये ज़्यादातर प्रभावित करते हैं, ये लीवर में होते हैं और इसके कारण है ना लीवर फेल हो जाता है, लीवर कैंसर हो सकता है और मौत भी हो सकती है बी और सी के कारण। और बी है उसकी तो वैक्सीन अवेलेबल है, बट सी की कोई वैक्सीन अवेलेबल है नहीं, ठीक है। तो ये हेपेटाइटिस रिपोर्ट के बारे में था। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो है लोक प्रतिनिधि अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन की धारा एक सौ सत्ताईस ए के तहत है, मतलब लोक प्रतिनिधि जो अधिनियम है उसकी धारा के बारे में। तो यूपीएससी है ना अब ऐसे क्वेश्चन भी पूछ रहा है, कभी पूछ लेता पार्लियामेंट के कुछ प्रोसीडिंग वगैरह होती है उनके बारे में पूछे है क्वेश्चन, ठीक है। तो रूल बुक के बारे में पूछा है तो थोड़ा बहुत इनके बारे में भी पता होना चाहिए। कोई धारा अगर कोई सेक्शन है वो इंपॉर्टेंट न्यूज़ में चल रहा है तो उसके बारे में आपको पता होना चाहिए। तो लोक प्रतिनिधि यानी कि रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट की सेक्शन one seventy one twenty seven A, अब इसमें क्या किया कहा गया है, इसमें कहा गया है कि चुनाव आयोग ने कहा है गुमनाम तरीके से कोई भी है ना अगर वो कहीं होर्डिंग वगैरह लगाता है तो वो नहीं होना चाहिए। देखो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट है ना, उसकी धारा एक सौ सत्ताईस ए में कहा गया है कोई भी बैनर वगैरह लगाया जाता है तो उस बैनर पे किसने ये बैनर जो प्रकाशित किया है, मतलब कौन सी प्रिंटिंग प्रेस से आपने ये छपाया है उसके बारे में पता होना चाहिए। कोई पैम्पलेट है, कोई पोस्टर है, कोई भी कार्ड वगैरह है, आपने कहाँ छपाया है उसके बारे में स्पष्ट जानकारी होनी चाहिए। अगर कोई प्रिंटर के बारे में नाम नहीं है, कोई प्रदर्शित नहीं किया है, तो उस प्रकार के बैनर है वो नहीं लगाई जानी चाहिए, बैन भी किया जा सकता है। क्यों किया जा सकता है? ताकि जो भी इलेक्शन संबंधित है ना आचार संहिता उसका उल्लंघन न हो, इसलिए इस प्रकार से कहा जाता है। तो ये धारा के बारे में आपको पता होना चाहिए। रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट की जो धारा एक सौ सत्ताईस उसमें कहा गया है साफ साफ कोई भी पैम्पलेट वगैरह छपेंगे तो उसमें है ना पता होना चाहिए कि ये किस प्रिंटिंग प्रेस के द्वारा छपाया गया था। नेक्स्ट जो आर्टिकल है वो इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल के बारे में हम देख चुके हैं, इनको ज्वाइन करवाया और हम इसके बारे में ऑलरेडी देख चुके हैं, तो ये शॉर्ट में दे रखा है, इसके बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। नेक्स्ट है प्लेस एंड न्यूज़ से संबंधित है आयरलैंड, जिसकी कैपिटल कौन सी है, डबलिन है। क्यों न्यूज़ में? न्यूज़ इनके नए प्रधानमंत्री बने हैं साइमन हैरिस। देखो लोकेशन ये लो, ये आयरलैंड है, ऊपर ये इंग्लैंड, ठीक है, जो नॉर्दर्न पार्ट है इंग्लैंड का पार्ट है, ये आयरलैंड है। कैपिटल कहाँ है इसकी, डबलिन है, ठीक है। उसके बाद में ये देख लो वेस्ट में स्थित है, एक द्वीप है बहुत बड़े भाग पर आयरलैंड। बॉर्डर किस किस से लगती है, उत्तरी आयरलैंड से लगती है, और इधर यहाँ पर इसके यूके आ जाता है।
कौन से सी से लगती है बाउंड्री? अटलांटिक ओशियन आ गया यहाँ पर, और यहाँ पे आ गया साल्टिक ओशियन, यहाँ पर अटलांटिक और सेल्टिक ओशियन और आयरिश सागर, यहाँ पर आयरिश सागर, इन तीनों से इसकी बाउंड्री लगती है। यहाँ पर नॉर्थ चैनल, चैनल भी है, आयरिश सागर, उसके बाद में यहाँ पर नॉर्थ चैनल और सेंट जॉर्ज चैनल, चैनल भी है, जो कि इसको यूके से अलग करते हैं। तो थोड़े बहुत चैनल के बारे में आइडिया होना चाहिए। विशेषता क्या है यहाँ पर, यहाँ पर जो ऊपर की चोटी है ये थोड़े ज़्यादा हो गया डिटेल, इतना आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि बहुत ज़्यादा बारीक हो गया, इतनी सारी चीज़ें याद रहेगी नहीं, ठीक है। तो ये पूरा हमारा आर्टिकल था और आज की डिस्कशन में इतना ही था। Thank you, thank you very much for discussion.